इस अक्षेक अंकाल पर बुजास्तियों को साधने के लिए दोनों तरफ दो चाप पाये जाते हैं इसे हम मेखलाय कहते हैं या गडल्स कहते हैं और इन गडल्स से ही ये अगर बुजा और पश्चबुजा जुड़ी हुई रहती हैं जैसे अगर बुजा के ये हुमरस हड़ी है ये humorous हड़ी ये इसके अंदर में एक glinoid गुहा से जुड़ी रहती है तो हमारा pectoral girdle या उन्समेखला जो उपर का भाग होता है ये होता है उन्समेखला तो pectoral girdle में एक गुहा पाई जाती है जिसे हम कहते है glinoid गुहा इस गुहा से ये humorous हड़ी जो है वो जुड़ी हुई रहती है ये किस प्रकार से जुड़ी हुई रहती है ये ऐसे जुड़ी हुई रहती है ऐसे लगता है मानो ये ball और socket joint दिखता है जैसा अगर मैं इसको निकाल के आपको दिखाऊंगी ये देखेए ये जो humorous हड़ी का ये जो पार्ट है ये बॉल के समान है और ये जो अंदर मैं आपको दिख रहा है ये socket के जैसा है तो गेंद और प्याला संधी इसे कहते है इस प्रकार का ये जुड़ा होता है हातों में अब इस pectoral girdle में या अंस मेखला में दो प्रकार के अस्तिया पाई जाती है एक होती है ग्लैविकल अस्ति और दूसरी होती है scapula ये जो ग्लैविकल अस्ति होती है इसे collar bone भी कहा जाता है आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको collar bone का हैसास होगा आप छूके देखेंगे तो ये जो दिखरी है आपको ये collar bone है ये sternum से और रिप से ये जुड़ी हुई है और तो collar bone कितनी हुई ये दो collar bone यहाँ पर दिखरी इसी प्रकार से scapula जो होता है इसे shoulder bone कहा जाता है ये shoulder bone की संख्या कितनी है ये भी दो है और shoulder bone ये हमारे ribs से ribs की दूसरी पस्ति से लेका सात्मी पस्ति तक इस प्रकार से जुड़ी हुई रहती है ये हमारे कंदे में पाए जाती है तो मेखला का जो पहला पाटे ये उपर की तरफ रहता है जिसे हम अंस मेखला कहते है दू इसमें जो femur हडडी होती है जांग में जो पाई जाती हडडी ये भी इस pelvis से ये गडल की सायता से जुड़ी हुई रहती है ये मेखलाव से जुड़ी हुई रहती है इसके अंदर में भी एक गुहा पाई जाती है इस गुहा को कहते है एसिटा ब्यूलम गुहा इस गुहा स यहां पर गेंद और प्याला सन्धी वैसे ही यहां पर जो जुड़ा हो यह इसकी सहायता से यह अपने हाथों को और फेरों को चारों दिशाओं में गुमा सकते हैं अब pelvis girdle में 3 प्रकार की अस्तिया पाई जाती है एक होती है ileum ये होती है ileum ये होती है isham और जो beef की होती है ये होती है pubis तो ये अस्तिया बाद में जुड़ जाती है और एक basin के समान सनरचना बनाती है इस भाग को कहा जाता है pelvis तो यह pelvis का क्या काम होता है यह pelvic girdle यह शोड़ी मेखला इसके क्या कारे होते हैं यह हमारे अंतर के अंगों की रक्षा करती है यहाँ पर गर्भाश है यूरिनरी ब्लेडर पाया जाता है इसकी सुरक्षा करता है ये साथ ही जो पश्य भुजा है उसे जोडने के लिए ये स्थान भी देता है इसी प्रकार से जो हमारी अंसमेखला ये भी अगर भुजा को जोडने के लिए स्थान प्रदान करती है यहां पर पेशियों के जोडन